सभी का स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ अच्छे हेल्थ में हो गए, परिवार का ख्याल भी रखते होगे। तो आज राधिका और राधिका के पापा को बुलाया है गुनगुन के पापा ने मिलने के लिए। क्यों भाई? क्योंकि उन लोगों से गुनगुन के पापा को सारी सच्चाई जाननी है। क्या सच्चाई जाननी है कि गुनगुन के होने वाले बच्चे के बाप क्या सच में समर है और उन लोगों को आपने जेल में क्यों भेजा? अरे भाई, गुनगुन के पापा से मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि अंकल जी, इतने दिन आप कहाँ थे? आप क्या इतने दिन लंदन गए थे कि पेरिस गए थे घूमने? आपको तो आपकी बेटी की चिंता बहुत पहले होनी चाहिए थी, तब होनी चाहिए थी जब समर के घर में वो रहती थी और समर यहाँ पे राधिका से शादी कर चुका था, तब आपको वहाँ पे होना चाहिए था। और गुनगुन को जो आप त्याग चुके थे, आपने उसका पिंड दान कर दिया था, उस टाइम में आपको उसको लेके अपने घर जाना चाहिए था। तब तो आप उसको अपने घर लेके नहीं गए, तब तो आपको बड़ा गुस्सा आ रहा था कि ये लोग उसकी शादी क्यों कराए ध्रुव से, ध्रुव से शादी क्यों कराई गई है, नहीं करानी चाहिए थी। तब तो बहुत बड़ी बड़ी बातें आप ध्रुव के घर में जाके बोल रहे थे। और अभी आप राधिका के पापा को बोल रहे हो कि नहीं, आप लोगों ने शादी कराया, उसमें आप लोगों ने कुछ ख़राब नहीं किया। आपके तो लगता है अंगूर खट्टे हैं। आप कितने रकम की बातें करते हो इस उम्र में? आप क्या सठिया गए हो? आप इतने रकम, रकम की बातें करते हो क्या? और आपकी सारी बातें सुनने के लिए हम यहाँ जनता बैठे हुए हैं। आप यहाँ पर राधिका के पापा के क्लास पे क्लास लगाए जा रहे हो, यहाँ बोल रहे हो कि नहीं गुनगुन से मैंने नहीं पूछा है क्योंकि गुनगुन बेटी है मेरी, वो मुझसे झूठ बोल सकती है। आपको आपकी बेटी के ऊपर रद्दी भर भरोसा नहीं है, उसके ऊपर आप भरोसा कर ही नहीं सकते क्योंकि आपकी लड़की भरोसे के लायक ही नहीं है। माफ़ कीजिएगा, मगर मुझे तो बोलना पड़ेगा कि आपने अपनी बेटी को कोई अच्छे संस्कार नहीं दिए, कुछ भी अच्छे संस्कार नहीं दिए। अगर आप अच्छे संस्कार दिए होते ना, तो पहली बात वो आपके घर से भाग के समर से शादी नहीं करती, वो आपसे बाकायदा अच्छा से इजाज़त लेती या तो समर के साथ तब शादी करती जब आप रेडी होते, आपकी वाइफ रेडी होती। पर वो उसने ऐसा नहीं किया। क्यों? क्योंकि आप लोगों का कंट्रोल ही नहीं है बच्चे के ऊपर। और अभी आप राधिका के ऊपर लालछन लगा रहे हो कि राधिका क्या कर रही थी घर में जब समर के साथ गुनगुन ने ऐसा किया, तो राधिका क्या सिक्योरिटी गार्ड है घर की? वो क्या अपने पति को क्या वहाँ पहरा देगी? उसको क्या पता उसका पति ये दो नंबरी काम करेगा, अपनी एक्स वाइफ के साथ ऐसे करेगा, उसको क्या पता था? वो तो समर तो उसको तो ऐसा कुछ बोला नहीं था कि मैं ये सब करने वाला हूँ तो मेरे को पहरा दो। तो वो क्या अपना काम धाम छोड़ के अपने पति को क्या निगरानी करती रहेगी? आप तो बड़ी अजीब अजीब बातें करते हो। और यहाँ पे आप इतनी क्लासेस लगा रहे हो जैसे कि आपको अपनी बेटी की पहले से बहुत चिंता थी। आपको तो सभी कुछ पता होगा, पर आप तो शुरू से आए नहीं। पिंडदान करके पिंडदान करके आपका बेटा भी आता था तो वो भी मेरी बहन नहीं है, मेरी बहन नहीं है। अभी जब से गुनगुन जेल गई तो उसका भी भाईचारा उबड़ पड़ा और अभी आपका भी बापता पोड़ा बहुत ज़्यादा ही उबड़ पड़ रहा है। तो ये सब नौटंकी ना आप अपने पास ही रखो। आप बीमार हो तो बीमार की तरह ही रहो, बेकार की आप बातें मत करो। और वो बच्चा जो है वो गुनगुन का, वो समर का ही है। और ये चीज़ आपकी बेटी तो अच्छे से ही है, आपकी बेटी को क्या प्रॉब्लम है? जो प्रॉब्लम हो रही है राधिका को ही हो रही है। राधिका का तो घर टूटा, यहाँ पे तो गुनगुन का तो कुछ नहीं हुआ। गुनगुन का यहाँ पे तो घर टूटा था, पर यहाँ पे तो गुनगुन का देखा जाए घर और अच्छे से बस गया है। अब किसका वो हुआ लॉस? अब राधिका का लॉस हुआ।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे बस मैं इतना ही बोलना चाहूँगी। जिसको मेरा आज का vlog अच्छा लगा प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, और जो चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कौन कौन मेरे बात से सहमति रखते हैं ये भी मुझे बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय।